pakistan छोड़ के भाग रहे हैं पाकिस्तानी लोग, ऐसा खबर में आया है, क्योंकि इकोनॉमी खराब है, बाहर कहीं पे भी नौकरी मिले वहीं भागने के फिराक में रहते हैं। बहुत सारे पाकिस्तानी जा चुके हैं और ये भी कि पढ़े लिखे ही नहीं, जो, जो लो क्लास जॉब करते हैं वो भी भाग रहे हैं। जिसको जहां मौका मिले, चाहे लीगल हो इलीगल हो, भाग रहे हैं। साथ में।
या तीन साल में जो हुकूमत थी उसने पता नहीं क्या कर दिया, या उससे पहले जो दस साल थी। मेरे नज़दीक ये जो है ना, ये एक लंबा, एक लेंथी प्रोसेस था। देखें ना, जब आप अपने आप को क्लियर अपने का जो है वो कंपेयर करते हैं इंडिया के साथ, तो आप कहते हैं जी वो देखें जी इंडिया कितना रिमार्केबल तरक्की करके कितना आगे निकल गया, वो साइंस और टेक्नोलॉजी क्या हो गई, फार्मेसी क्या हो गई, इंडस्ट्री क्या हो गई, जो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट क्या हो गई, ये सारी मिसालें आप खुद देते हैं।
क्योंकि अभी तक तो जो भी पॉलिटिकल पार्टी आती है या उसके लीडर्स आते हैं वो हमें सिर्फ अपनी ही किस्मत बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुल्क की किस्मत बदलता हुआ, बदलने वाला अभी तक तो मुल्क में आया नहीं।
हमारा जो बंदरगाह पोर्ट भी हम गिरवी रखवाने जा रहे हैं, उसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट भी गिरवी रखवाने जा रहे हैं। क्या समझते हैं, आहिस्ता आहिस्ता हमारा मुल्क तो हम बेचने की तरफ तो नहीं जा रहे?
बिल्कुल ऐसी है, सारा कुछ ऐसे ही, वही बात है ना कि गिरवी सारा सारा कुछ दे देंगे और समझ लें ऑलमोस्ट pakistan तो बिक गया।
जय हिंद दोस्तों, pakistan breakingnews channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत। धीरे धीरे कर कर पूरा pakistan खाली हो रहा है, क्योंकि जिस तरीके से economic crisis पूरे pakistan में फैला हुआ है, वहां पर रहना लोगों के लिए मुश्किल हो गया है। और इसलिए एक रिपोर्ट पब्लिश हुई जिसमें यह बताया गया कि 2022 में 8 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने pakistan को बेटर लाइफ और बेटर जॉब के लिए छोड़ दिया है, पर फिर भी वहाँ के पॉलिटिशियनों को इसकी कोई भी फिक्र नहीं है। जहाँ पर कोई भी ऐसे स्टेप्स नहीं उठाए गए जिससे pakistan में कोई डेवलपमेंट हो, बल्कि पूरा pakistan आईएमएफ नहीं तो किसी और देश के पर निर्भर रहता है कि कैसे कोई इनको लोन दे और उसी लोन से वो अपना देश चलाए। अभी तो बात यहाँ तक पहुँच गई है कि आईएमएफ और बाकी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन भी pakistan को मुंह लगाना नहीं चाहते हैं, बल्कि उनसे दूर रहना चाहता है। और जिस देश में pakistan का प्रधानमंत्री, pakistan गवर्नमेंट का कोई भी मिनिस्टर किसी भी देश में जाता है तो उस देश को डर लगा रहता है कि क्या ये हमसे पैसे ना मांग ले, क्योंकि pakistan भीख मांगने में तो एक्सपर्ट हो चुका है। पर जिस तरीके से economic crisis ने पूरे pakistan को अपने चपेट में ले लिया है, लोगों की मुश्किल इतनी बढ़ चुकी है कि pakistan अब रहने के लायक नहीं रहा है। अब इसलिए धीरे-धीरे कर कर पूरा pakistan एक दिन खाली हो जाएगा।
ऐसे ही वीडियो को अंतिम तक देखते रहिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूले और आपकी जो भी राय हो उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दे। धन्यवाद।
आ, मैंने एक आर्टिकल पढ़ा ही वाला जिसमें उन्होंने बोला कि ब्रेन ड्रेन हो रहा है pakistan से, लोग छोड़ के भाग रहे हैं। तो मैंने बड़े थोड़ा सा सोचने की कोशिश करी कि पहली बात तो pakistan में ब्रेन कब से हो गया और ड्रेनेज सिस्टम वहां पे वैसे ही नहीं है, तो ना तो वहां ब्रेन है ना ड्रेन है, तो वहां से निकल क्या रहा है। तो फिर मैंने उसके देखा जबकि उन्होंने बोला कि 8 लाख लोग लास्ट ईयर ऑलरेडी 8 या 8.5 लाख लोग pakistan छोड़कर भाग गए। मैंने बोला 8 लाख नहीं, 8 लाख 5 हैं, क्योंकि 5 तो हमारे पास ही आ गए, सीमा और साथ में 4, तो 8 लाख 5 है वो, 8 लाख नहीं है। और जो यहाँ पर आए हैं, सेकेंडली अब देखिए कितने मजे की बात है, उसमें लिखा गया कि 8 लाख में से 100 ट्रेंड थे, दे वर ट्रेंड। I said trained, pakistan में तो एक ही ट्रेनिंग होती है टेररिज्म की, तो इसलिए दुनिया में <laughs> जो चिंता है वो है कि यहाँ से 1 लाख ट्रेंड लोग बाहर गए हैं, वो तो टेररिज्म में ही ट्रेंड हुए होंगे क्योंकि मदरसा से पढ़ते हैं जनरली ये लोग। तो जो ये 1 लाख निकले हैं वहां से, वो चिंता की विषय है। मेरे लिए 8 लाख लोग निकल गए वहां से, वो चिंता की प्रॉब्लम नहीं है, वो 1 लाख लोगों की प्रॉब्लम है जिनको ये ट्रेंड बोलते हैं। इनके यहाँ पे वो बोलते हैं कि ये इंजीनियर थे, इंजीनियरिंग what, bomb बनाने की इंजीनियरिंग है इनके पास, बंदूक चलाने की इंजीनियरिंग है। तो भाई यहाँ पे तो यही सी चीजों की नॉलेज मिलती है आपको pakistan में। सो ये जो ब्रेन ड्रेन की बात कर रहे हैं, जो इनके पास है ही नहीं, ना ब्रेन ना ड्रेन, वो बाहर जा रहा है। So that is a problem. ये दुनिया के लिए प्रॉब्लम है, pakistan के लिए प्रॉब्लम नहीं है। pakistan के लिए it's a good news.
अब ये जो pakistan को घेर घोर के तो एक इंतहाई तारीक तरीन किस्म के टनल में जो है, एक गार में धकेल दिया गया या दलदल में फंसा दिया गया, तो ये तो कोई रातों रात नहीं हुआ ना। जो लोग ये कहते हैं कि गुज़श्ता पाँच साल में या तीन साल में जो हुकूमत थी उसने पता नहीं क्या कर दिया, या उससे पहले जो दस साल थी, मेरे नज़दीक ये जो है ना, ये एक लंबा एक लेंथी प्रोसेस था। देखें ना, जब आप अपने आप को क्लियर अपने का जो है वो कंपेयर करते हैं इंडिया के साथ, तो आप कहते हैं जी वो देखें जी इंडिया कितना रिमार्केबल तरक्की करके कितना आगे निकल गया, वो साइंस और टेक्नोलॉजी क्या हो गई, फार्मेसी क्या हो गई, इंडस्ट्री क्या हो गई, जो ट्रेड और इन्वेस्टमेंट क्या हो गई, ये सारी मिसालें आप खुद देते हैं। और ये pakistan में बहुत सारे लोग कोई राज़ी होकर ये मिसालें नहीं देते, बल्कि उनकी मजबूरी है <laughs> चूँकि दे <coughs> उनके पास कोई ऑप्शन नहीं। तो उसमें आप कभी साथ में ये नहीं कहते, आप ज़ाहिर है कंपेयर भी करते हैं और कहते हैं हमारे साथ बहुत बुरा हो गया, लेकिन ये नहीं कहते कि बुरा किया किसने, चूँकि उसमें जो है वो स्टेट जो एस्टेब्लिशमेंट है, जो गुज़श्ता साठ सत्तर साल से आपकी रूलिंग एलीट है, उसने बहुत बड़ा जुल्म किया है नेशन के साथ।
उसको कुचल के रख दिया, उसके अंदर जो क्रिएटिविटी है वो ख़त्म कर दी। आपके जो साइंस और टेक्नोलॉजी की तरक्की हो सकती थी उसके मुकाबले में आपने एक ऐसा माइंडसेट डेवलप कर दिया अपनी तमाम तर कोशिशों के बाद कि आपके जो पढ़ा लिखा तबका है उसमें 99% लोग साइंस और टेक्नोलॉजी पे बिलीव ही नहीं करते।
क्योंकि अभी तक तो जो भी पॉलिटिकल पार्टी आती है या उसके लीडर्स आते हैं वो हमें सिर्फ अपनी ही किस्मत बदलते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुल्क की किस्मत बदलता हुआ बदलने वाला अभी तक तो मुल्क में आया नहीं और न जाने कहाँ है। वैसे अगर आप लोग चाहें तो हम ये कोशिश कर सकते हैं कि हम मोदी जी को यहाँ पे ले आए। हो सकता है कुछ हमारी भी किस्मत बदल जाए और हमें भी थोड़ा काम करना आ जाए, हमें भी थोड़ा बिजनेस करना आ जाए और हम लोग भी थोड़ी सी शर्म करें और अपने मुल्क के लिए उन लोगों को सामने लाएं जिनको असल में काम आता है। जैसे कि मैं तो हमेशा कहती हूँ कि मुझे मोदी जी की जो पॉलिसी है या जो उनकी टीम है वो बहुत पसंद है, इसलिए कि उन लोगों को काम आता है और वो लग के काम करते हैं, हमारी तरह फाख्ताएं नहीं उड़ाते। मगर खैर देखते हैं कि इसके ऊपर भी आ, कब बात होती है और कब लोग इस चीज के ऊपर मानते हैं, मगर फिलहाल हमें कोई मानता हुआ दिखाई दे रहा नहीं।
ये जो ये जो ब्रेन ड्रेन बोलिए या जो बोलिए, pakistan से बाहर जाने से होता क्या है कि pakistan के पैसा आना शुरू हो जाता है ना, वो रेमिटेंसेस शुरू हो जाते हैं, तो इनको तो फायदा है।
यस यस देखिए
लेकिन
देखिए इमरान खान ने जब ये इसको कुर्सी से निकाला गया उसके बाद भी इसने एक ही बात बोली सबको कि मेरे पास फॉर्मूला है। कुर्सी पे आने से पहले भी इसने बोला था कि जो फॉरेन में हमारे पाकिस्तानी बैठे हैं वही pakistan को अपनी मुसीबतों से बाहर निकाल सकते हैं। कुर्सी के निकलने के बाद भी उसने यही बोला कि जब मैं दोबारा प्रधानमंत्री बनूंगा तो मैं 200 बिलियन डॉलर पाकिस्तानियों से बोलूंगा कि हमें यहाँ भेजें और हम अपने कंट्री को तरक्की पे लेके आ सकते हैं। आप सोच के देखिए, पूरी कंट्री सिर्फ जो बाहर पाकिस्तानी थोड़े से बैठे हैं वहां पर और उनके ऊपर डिपेंडेंट है कि वहां से पैसे आएंगे तो हम अपनी कंट्री को चलाएंगे। That means ये एक इनकी कंट्री की फॉरेन पॉलिसी है to send and export people out. देखिए, जो ये कहते हैं ना कि हम हमेशा बोलते हैं कि पाकिस्तानी जो हैं इनको मैक्सिमम स्कॉलरशिप्स मिलती है यूरोप में। आपको शायद इस बात का पता नहीं होगा, हिंदुस्तानियों से ज्यादा स्कॉलरशिप पाकिस्तानियों को मिलता है in foreign universities, specially in Europe. तो मैंने सोचा ये स्कॉलरशिप क्या होती है। देखिए, जो पुराना जमाना था उस पर क्या होता है, जो स्कॉलर्स है ना, क्योंकि फ्लाइट्स होती नहीं थी तो स्कॉलर्स जब शिप में जाते थे तो कहते थे स्कॉलरशिप है ये। तो अब इनका क्या है कि ये तो सारे सारे शिप्स पे जाते हैं, फ्लाइट तो इनके पास है नहीं, प्लेन इनके उड़ते नहीं है, तो ये जो गुब्बारे वाली किश्ती है उसमें बैठ बैठ के जाते हैं बाहर, तो ये उसी को स्कॉलरशिप बोलते हैं, क्योंकि इनके लिए वो शिप है जिससे ये सारे स्कॉलर्स, सो कॉल्ड स्कॉलर्स जाते हैं, you know, terrorism वाले। तो आप सोच के देखिए, इनके जो बाहर जा रहे हैं इनका मकसद एक ही है कि वहां पर पैसे कमाएंगे, जैसे भी कमाएंगे।
बेशक वो एटम बम का डर दिखा के कमाएं या कुछ भी करके कमाएं वहां पर, वो पैसे भी वापस भेजते हैं अपने कंट्री में, जिससे इसकी फैमिली चलती हैं।
हम्म।
कहाँ यूज़ करने हैं, किससे लाने हैं, किसको देने हैं, किसको रिटर्न वापस करने हैं।
हमारा जो बंदरगाह है, पोर्ट भी हम गिरवी रखवाने जा रहे हैं, उसके बाद इस्लामाबाद एयरपोर्ट भी गिरवी रखवाने जा रहे हैं। क्या समझते हैं आहिस्ता आहिस्ता हमारा मुल्क तो हम बेचने की तरफ तो नहीं जा रहे?
बिल्कुल ऐसी है, सारा कुछ ऐसी ही वही बात है ना कि गिरवी सारा सारा कुछ दे देंगे और समझ लें ऑलमोस्ट pakistan तो बिक गया।